सभी का स्वागत है, सभी को नमस्ते। नमस्ते शर्मिला दीदी।
जी नमस्ते। नमस्ते प्रिया जी।
जी दीदी।
सभी को शुरू कर सकते हैं।
जी धन्यवाद दीदी। तो आज भाग्यशाली दीदी की शेयरिंग है। भाग्यशाली दीदी, आप सुन पा रहे हैं? भाग्यशाली दीदी?
जी जी दीदी।
हाँ, तो मैं आपका परिचय रख देती हूँ, अ, फिर आप अपनी शेयरिंग को शुरू कर सकते हैं। भाग्यशाली दीदी लेक्चरर है कंप्यूटर इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में, पिंपरी चिंचवड़ पॉलिटेक्निक पुणे महाराष्ट्र में। दीदी ने अपना पहला वर्कशॉप इंट्रोडक्टरी वर्कशॉप 2021 में किया था और दीदी मॉर्निंग सेशन से अप्रैल 22 से जुड़ी हुई हैं। तो दीदी आपका स्वागत है, ओवर टू you दीदी।
जी जी धन्यवाद दीदी। तो नमस्ते अ, शर्मिला दीदी, नमस्ते गोपाल भैया, अ, प्रियदर्शनी दीदी, सुनील भैया, नमस्ते सभी को। तो मेरी ये जो बैच 11 की जो आज की शेयरिंग है, तो मेरा संक्षिप्त परिचय, अ, अ, मेरा नाम भाग्यशाली विक्रम जाधव। अ, मैं पिंपरी चिंचवड पॉलिटेक्निक कॉलेज में पढ़ाती हूँ बतौर lecturer in computer engineering department. अ, मेरी जो फैमिली है यहाँ अ, पुणे में, अ, मैं अपनी स्पाउस, मेरे अ, दो लड़कियाँ एक लड़का, ऐसे अ, हम यहाँ रहते हैं। अ, मेरे स- अ, सासू माँ, मम्मी पापा, अ, देवर देवरानी सभी, अ, मेरे दो भाई पुणे में है। तो सभी ऐसे एक काफ़ी बड़ी फैमिली है, कजिन्स भी है मेरे काफ़ी। तो सभी के साथ मेरा जीना तो चल ही रहा है। यूएचवी की जो जर्नी है मेरी, वो शुरुआत हुई 2021 में, ड्यूरिंग पेन, कोरोना पेंडेमिक। तो ऑनलाइन इंट्रोडक्टरी वर्कशॉप मैंने उस वक्त अटेंड किया। तो कंटेंट के बारे काफ़ी एक जुड़ाव, अ, एक कनेक्ट फील करने की वजह से मैंने इसको फिर आगे भी बना के रखा। 2022 में ऑफलाइन वर्कशॉप नागपुर में मैंने किया। फिर अभी रिसेंटली 2024 जुलाई में कानपुर में यूएचवी 3 का वर्कशॉप भी मैंने अटेंड किया। और मॉर्निंग मीटिंग में मैंने 2022 में ज्वाइन किया, अ, जहाँ अ, सही अ, मैंने अपने को समझना, अ, क्या हूँ मैं, क्या चल रहा है मुझमें, क्या मुझमें कुछ संस्कार भी कुछ ऐसे होता है, भाव भी कुछ होता है, कुछ विचार भी चलते हैं। बहुत सारी चीज़ों को मैंने जब मॉर्निंग मीटिंग शुरुआत की तो ये सब चीज़ें मैंने काफ़ी सीखी, उस पर मैंने ध्यान भी दिया। और कुछ जो अभी मैं अपने जीने में अ, कुछ अ, एक पहले बिफोर यूएचवी या बिफोर मॉर्निंग सेशन अटेंड करने से पहले बहुत बहुत गड़बड़ी भरा जीना, बहुत डिसहारमोनी रहती थी। अपने में भी मेरे सभी संबंधी जिनके साथ मैं जी रही थी उनके साथ भी बहुत गड़बड़ी भरा जीना चल रहा था। बट जैसे जैसे एक्सरसाइज वन टू को करते करते अपने में ही अभी तो काम चल रहा है, बट अभी मैं बहुत बहुत हद तक हारमोनी फील करती हूँ। सबके साथ भी मेरा संबंध के साथ काफी हद तक जीना भी अच्छी तरह से सब कुछ चल रहा है। तो इस अर्थ में जो मेरा काम हुआ है या चल रहा है इसको मैं थोड़ा रखती हूँ। तो अभ्यास एक और दो से क्या समझ बनी, तो इस बार जो थोड़ा मैंने कुछ बातें नोट की ये कि बिफोर यूएचवी एक ऐसे था कि मैं एक बहुत शांत स्वभाव की लड़की हूँ, बात कम करती हूँ, ये बोलती नहीं है ज़्यादा, ऐसे थोड़ा एक इमेज या ऐसी ही थी। बट मैंने ये भी देखा कि मैं ना बोल नहीं पाती थी, इतना वो कभी कभी गुस्सा बनता था किन्हीं बातों से, तो मैं वो एक्सप्रेस आउट भी नहीं कर पाती थी, बोल ही नहीं पाती थी। बट अभी मैं ये देख रही हूँ कि क्यों नहीं बोल पा रही हूँ मैं। जब ये मैंने समझा कि कहीं तो मेरी ही गड़बड़ी हो रही है अर्थ देने में, तो इसको जैसे जैसे मैं समझ पा रही हूँ अपने को ही, तो अभी मैं बोल पाती हूँ। हाँ भले ही ठीक है, बट अपने घर के लोगों तक ही सही मैं बोलती हूँ और उसके ऊपर भी मैं पूछती हूँ, शायद अगर कुछ हो भी गई है और कुछ मुझसे कुछ और आपको एक्सपेक्टेशन है या कुछ है, तो ट्रांसपेरेंसी के साथ, एक ओपननेस के साथ मैं अभी अपनी बातें रख पा रही हूँ। ये एक बात नोट की। दूसरी ये कि मेरा ऐसे था कि लोगों के साथ जीने में, परस्परता में, दूसरे व्यक्ति के साथ ही काफी मेरी गड़बड़ी, उलझन बहुत बार बनती थी। तो इसको भी मैंने और थोड़ा क्यों ऐसे होता था तो समझा कि जब मैं बोलती नहीं थी लोगों से पहले भी, बट कोई मुझसे बात कर रहा है, अंदर ही अंदर मैं काफी सोचती रहती थी, ये ऐसे बात कर रहा है, क्यों कर रहा है, ये मेरी तरफ देख रहा है तो भी क्यों ऐसे देख रहा है, मुझसे तो ये बात की बट दूसरे से तो ऐसे बात की उसने, ऐसी ही क्यों की। बहुत सारे सवाल मुझमें बनते थे। तो और इसके आंसर भी मैं ढूँढने की कोशिश काफी बार भी करती थी। अ, अ, कभी मम्मी से पूछ लिया, देखो ना ऐसे उन्होंने ऐसे ही कहा, और मुझसे ही कहा ना, शायद मम्मी से कभी मैं बोलती तो मम्मी बोलती अरे ऐसे ही होते हैं लोग, ऐसे ही कहा जाता है, बट वो बात स्वीकार नहीं होती, ऐसे ही कैसे कहा जा सकता है, और कहा भी तो मुझे ही क्यों कहा, कुछ तो बात होगी ना यहाँ पे। फिर वही वो नए कुछ सिरे के क्वेश्चंस वहाँ पे बनते। फिर बीच में मैंने फिर कुछ बी के शिवानी दीदी, ऐसे कुछ वीडियोस, वहाँ से कुछ मुझे मिल सकता है क्या, इतने सारे सवालों के आंसर्स को ढूँढने की कोशिश भी मैं करती रहती थी। बट सही अर्थ में जो मुझमें जो सवाल बनते थे तो उन सभी सवालों के आंसर्स मुझे यहाँ मिले। और वो सवालों के आंसर्स मुझमें अन, अपने में ही, अपने ही संस्कारों पे काम करना, अपने भाव विचार को देखते हुए काफी सारे आंसर्स, काफी सारे प्रपोजल्स जो हमें मिलते हैं उसको वेरीफाई करते हुए तो काफी अभी मैं आंसर्ड हूँ। और परस्परता में मेरे जो संबंधी है, अभी मेरे घर के मेंबर्स, कॉलेज के मेंबर्स, सबके साथ काफी अभी मैं खुल के बातें करती हूँ, खुल के हंसती हूँ। तो ये एक अ, मेरा जीने में थोड़ा बदलाव जो मैं नोट कर रही हूँ। और इस वजह से जो दूसरे मेंबर्स भी थोड़ा कभी ऑकवर्ड हो जाते थे, यार ये बोलती नहीं है कुछ, शायद मैं अपने में उलझ उलझन बढ़ जाती थी, अंदर ही अंदर कुछ चला देती थी, तो फेशियल एक्सप्रेशन कुछ ऐसे बनता होगा, तो वो भी थोड़ा फिर दूर हटते थे। तो वो लोग भी अभी काफी नजदीक फील कर पा रहे हैं अ, मेरे साथ जीने में। और इस वजह से ना मुझे भी बहुत अच्छा लग रहा है। एक वक्त ऐसे था कि इतनी अ, उलझन, इतना गुस्सा, विरोध कुछ चलता था, कभी कभी लगता था मुझे जाना ही नहीं है कॉलेज, अ, कुछ अच्छा ही नहीं लगता था, नहीं जाना है मुझे यहाँ। बट अभी लगता है कि नहीं जाना है, सबके साथ हँसते खेलते सब जितन काम करते रहते हैं तो अ, मतलब एक अ, काफी अच्छा मुझे अभी महसूस होने लगा है, वो हारमोनी को मैं फील कर पाती हूँ। ये एक बात। अ, ये जो अ, अ, मैं अभी बताया मैंने, तो इसको भी अ, कैसे अ, काम किया, तो अ, एक तो मैंने खुद को कंटिन्यूअसली थोड़ा अवेयरनेस, सजगता बनाते हुए अपने को समझने की कोशिश की छोटी छोटी बातों में। तो यहाँ पे मैं एक दो एग्जाम्पल रखती हूँ। एक दिन अ, क्या हुआ कि अ, मैं शाम को आई तो मेरी छोटी लड़की आके कुछ अ, बताने लगी स्कूल की बातें। तो मैं थोड़ा थक भी गई थी और कुछ मैं अ, थोड़ा विचारों में अपने में भी कुछ चल रहा था। तो वो बता रही है और उसने कुछ तो सवाल पूछा, अ, सवाल पूछा, बट उस वक्त मेरे पास उसको आंसर देने के लिए सही आंसर नहीं था। तो मैं शांत थी और सिर्फ सुन रही थी। तो उसको गुस्सा आया, तुम तो कुछ बोलती ही नहीं हो, तुम अ, सवाल मैं पूछ रही हूँ जवाब भी नहीं दे रही हो, और वो चली गई गुस्सा होके। तो उस वक्त मुझे याद आया कि मैं भी जब अपनी मम्मी से कुछ सवाल पूछती थी और वो जब कभी आंसर नहीं दे पाती थी तो उसको भी मैं कुछ गलत अर्थ दिया करती थी कि मम्मी को तो मुझसे प्यार ही नहीं करना है, ये तो शायद मेरे जो छोटे भाई है उनको ही चाहती है और मुझे थोड़ा दूर ही करके रखा है और मुझे द- बताती नहीं है, ऐसे वैसे कुछ भी गलत अर्थ दिया करती थी। तो वो मैं रिलेट कर पाई। मैं चाहती नहीं थी कि मेरी लड़की को मैं आंसर ना करूँ, बट उस वक्त मुझे वो आंसर नहीं मिल पा रहा था। मैं थोड़ा थकी भी हुई थी, मैं सोच रही थी थोड़ा शांति से मैं चाय पीती हूँ और उसको शांति से बैठ के अन- बात कर लूँगी। ऐसे भी तो मेरी मम्मी कुछ हो, होता होगा ना। बट मैंने वहाँ पे गलत अर्थ दिया, तो ऐसे ही गलत अर्थ देते देते ही मैं अपने ही लोगों से काफी दूर हो गई थी। ये एक बात एग्जाम्पल मुझे याद आया। और दूसरा और एक एग्जाम्पल, जैसे कॉलेज में भी ऐसे होता, मेरे स्टूडेंट्स, बच्चों का क्या थोड़ा चलती रहती है कुछ उनके अ, अपने में ही बातें। तो कभी मैं लेक्चर्स के लिए जाकर अ, रुकी हूँ या प्रैक्टिकल मेरा चल रहा है, तो उनमें ही कुछ बातें होती है और वो जब हंस पड़ते तो मुझे थोड़ा लगता ये कुछ मेरे ऊपर ही कुछ कमेंट करके तो हंस नहीं रहे हैं, ऐसे कैसे चल रहा है इनका। ऐसे पहले बिफोर यूएचवी में ऐसे कुछ मुझमें चलता और कभी कभी मैं थोड़ा गुस्सा भी हो जाती। बट मैंने इसको फिर खुद के जीने से जोड़कर देखा कि कभी मैं अपने कलीग्स के साथ बैठी हूँ, कुछ हमारा इंटरनल डिस्कशन चल रहा है, हंस रहे हैं, और उस वक्त भी मैं किसी और को भी तो देख रही हूँ। इसका अर्थ ये तो नहीं है कि मैंने उसके ऊपर कमेंट ही पास किया। अपने में ही कुछ तो बातें चल रही होती है, हम अपने में ही हंस रहे होते हैं और दूसरे की तरफ देखने से ऐसे तो अर्थ नहीं बनता कि हम कुछ कमेंट उसके ऊपर दे ही रहे हैं और उसकी तरफ देख रहे हैं। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स को मैं अपने जीने से जोड़ते हुए देख अ, समझती गई। और फिर जो सवाल बनते थे अ, परस्परता में दूसरे व्यक्ति के व्यवहार से लेकर, वो काफी अभी रिड्यूस्ड हो गए हैं और काफी समझ बढ़ रही है और एक हारमोनी के साथ मेरा जीना अ, सबके साथ अभी चल रहा है। ये एक बात है। अ, जैसे और एक भी मैंने यहाँ इस अ, दो तीन महीनों में ये काम किया कि जैसे मैं कानपुर वर्कशॉप में आई थी या जो भी मैंने ऑफलाइन वर्कशॉप अभी तक अटेंड किए, तो सभी जो भैया दीदी जब हम सबके साथ इंटरेक्ट होते तो काफी हँसते हुए सब कंटेंट शेयरिंग चलती, इंटरेक्शन होता। बट मैंने फिर ये नोट किया मैं अपने स्टूडेंट्स के साथ तो इतना हँसते हुए क्यों नहीं बात कर पाती हूँ। लेक्चर में भी मैं जाती हूँ तो भी कुछ अ, बहुत ऐसे खुल के हंसना होता नहीं है, बिल्कुल भी नहीं हंसती हूँ, सिर्फ कंटेंट लेक्चर डिलीवरी करके ही लौट के आती हूँ। प्रैक्टिकल में भी ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स भी अगर आ रहे हैं तो भी मैं ऐसे हंसती बिल्कुल नहीं थी। तो इस पर भी मैंने थोड़ा देखा तो बहुत सारी मान्यता क्यों नहीं हंसना है? तो एक तो पहले कि कुछ ऐसे हंस दूँगी तो शायद कुछ बच्चे इसके ऊपर भी और कुछ कमेंट ना करे, देखो मैम का फेस ऐसे दिख रहा है। दूसरा, कुछ इनडिसिप्लिन में भी तो नहीं जाएँगे। तीसरा, कुछ डिसरिस्पेक्ट भी करने न, तो नहीं लगेंगे आगे जाके। ऐसे बहुत सारी मान्यताएँ, बट सबको मैंने हटा के थोड़ा संबंध के भाव के साथ उनके साथ जब मैंने अभी शुरुआत की है अपने स्टूडेंट्स के साथ जीना, तो काफी बच्चे आकर काफी अच्छी तरह से बातें करते हैं और उनके आँखों में मैंने ये नोट किया कि वो जो एक रिस्पेक्ट है, हाँ, जो संबंध के भाव के साथ जीने के बाद वो एक अलग ही नोट होता है। पहले जो दबाव में रिस्पेक्ट होता था, सब्जेक्ट पढ़ा रहे हो उस वजह से, और अभी जो संबंध का भाव जो बन रहा है उस अर्थ में जो उनके एक रिस्पेक्ट दिखता है, वो उसमें मैं फर्क भी नोट कर पा रही हूँ। तो ये एक काम किया मैंने इस थोड़े दिनों में। अ, बीच में ऐसे था कि बिफोर यूएचवी काफ़ी कॉन्ट्राडिक्शन, काफ़ी डिसहारमोनी में चल रही थी, तो अ, सहन तो नहीं हो रही थी इतनी मुझमें जो डिसहारमोनी चल रही है, कैसे क्या करूँ। तो अ, कुछ जैसे हाथ में कुछ काला धग, धागा बाँध दिया, कुछ अंगूठी पहन ली, ऐसे मैंने भी कुछ ट्राई कर लिए थे ऑप्शंस। बट जैसे अपने में फिर क्लैरिटी बनती गई, फिर समझा कि काम तो मैंने खुद पे किया, खुद की समझ पे किया, भाव विचार पे किया, तो सब चीजें अभी मैंने वो हटा दी है। और बिना किसी कुछ हम अदर ऑप्शंस लेते हैं डिसहारमोनी को हटाने के लिए, उसके बजाय अभी मैं काफी अ, अपने में आराम में भी अ, रहती हूँ। ये एक बात। अ, और एक थोड़ा मेरा और एक भी गड़बड़ी ये होती थी कि अ, जो समाज में हम रह रहे हैं तो उसका एक थोड़ा दबाव अ, कभी मैं फील करती थी। जैसे बच्चों की पढ़ाई से लेकर सबके बच्चे इतना पढ़ रहे हैं, इतना ऐसे कर रहे हैं वैसे, तो मेरे बच्चों ने भी पढ़ना चाहिए। तो वो एक सोशल दबाव मैं थोड़ा ज़्यादा फील करती थी और उस वजह से मैं अपने बच्चों के ऊपर भी थोड़ा कभी अ, ज़्यादा ही दबाव बना दिया करती थी। बट अभी अ, अ, वो अ, दबाव नहीं बनाती, तो लगता है कि मेरे बच्चे भी सही अर्थ में सुखी हो जाए। अ, पैसे तो अ, कमा ही लेंगे, बट सही अर्थ में सुखी हो जाए ये प्रायोरिटी अभी अ, दिख रही है और उस अर्थ में मैं प्रयास करती हूँ। बहुत बार उनके ऊपर दबाव तो नहीं बनाती, बस बीच बीच में याद करती रहती हूँ, पढ़ाई कर लो, कुछ होमवर्क है तो बस याद करने की, याद दिलाने की कोशिश अ, करती रहती हूँ।
अ, अगर मेरी फैमिली की हारमोनी के बारे में अगर मैं थोड़ा बताऊँ तो बिफोर यूएचपी तो अ, मेरी ही हालत इतनी खराब, अ, कुछ पता नहीं क्या चल रहा है, अ, अपने में बाहर क्या हो रहा है, कुछ नहीं, पूरी बेहोशी ही चलती थी। तो जैसे हम वो एक वीडियो दिखाते हैं वर्कशॉप्स में, right here right there, same वैसी ही सिचुएशन घर में बनती रहती थी। अ, हर कोई अपनी परेशानी को पास ऑन कर रहा है, अ, बड़ा छोटे के ऊपर, फिर दूसरा उसके छोटे के ऊपर, ऐसे ही कुछ स्थिति बनती थी मेरी। तो जब मैंने वर्कशॉप अटेंड किया, वहाँ देखा तो मैंने भी नोट किया, अरे मेरे घर में तो ये सब कुछ चल रहा है, तो क्या करें अभी फिर। तो धीरे धीरे फिर खुद पे काम करते हुए फिर घर की हारमोनी को भी मैंने अभी काफी हद तक सेटल किया है या बढ़ाई है। मेजरली ऐसे होता था कि स्पाउस के साथ हम दोनों का शाम को आ गए थक के, तो कुछ सिंपल से डिस्कशन या कुछ बात भी हो रही है तो कभी वो कहते या कभी मैं कहती, आप क्यों गुस्सा हो रहे हो। बात तो नॉर्मल ही रहती, कभी मैं नॉर्मली बोल रही हूँ बट उनको लगता है कि मैं गुस्सा हो रही हूँ। तो ऐसे हम दोनों में काफी बार होता था। तो इसको भी मैंने समझा, मॉर्निंग मीटिंग में जो कुछ प्रपोजल्स मिले तो अपने में काम करते हुए फिर मैंने इस बात को भी अभी सेटल किया है कि मैं शांत रहती हूँ, स्पाउस कुछ गुस्सा हो गए, बच्चे भी आके कभी कभी थोड़ा चिड़चिड़ करते हैं, कभी होमवर्क से लेकर या किसी चीज़ों के बातों के ऊपर, तो कुछ नहीं बोलती हूँ। बाद में बच्चे आके खुद ही बोल देते हैं कभी कभी, सॉरी मम्मा मैं हो गया मुझसे थोड़ा सा चिड़चिड़, मेरी लड़की बोल देती है। और स्पाउस के साथ फिर थोड़े टाइम के बाद नेक्स्ट डे मैं थोड़ा डिस्कशन में लेती हूँ, क्यों हुई वो गड़बड़ी, क्यों गुस्सा हुए, तो इसको हम कैसे ठीक से या शांति से साथ कैसे हम घर का एनवायरनमेंट हम रख सकते हैं, क्यों ज़रूरी है, किसके लिए, सबके लिए, अपने लिए भी ये कितना ज़रूरी है, इन बातों पर मैं थोड़ा चर्चा करती हूँ। तो इस वजह से फिर घर की हारमोनी भी अभी काफ़ी बढ़ रही है। ये भी एक बात। और एक बात मैंने ये भी यहाँ थोड़ा नोट किया कि एक थोड़ा मुझमें एक अलग सा थोड़ा भय मैं नोट करती थी। जैसे कभी मैं अकेले बाहर निकली हूँ या कभी थोड़ा अंधेरा है, कभी शाम को निकले हैं और अंधेरा है, लाइट नहीं है, तो एक थोड़ा भय सा लगता था। बट जैसे एग्जिस्टेंस कोएग्जिस्टेंस का प्रपोजल मिलता गया और इसको जब मैं वेरीफाई भी करती रहती हूँ तो अभी ये क्लैरिटी आ रही है कि ये जो पूरा एग्जिस्टेंस है वो तो कोएग्जिस्टेंस में है, वो मेरे अर्थ में है। तो वो भय जो था वो एक कुछ अलग सा, वो काफी काफी अभी हट गया है। तो सभी जो है इस एग्जिस्टेंस की इकाइयाँ खुद हारमोनी में है और सबके साथ सहअस्तित्व में है, इसकी क्लैरिटी बढ़ने की वजह से वो एक जो भय था वो भी कम दिख रहा है। कितने स्टेप्स को अभी मैं स्वयं में देख पाती हूँ। तो एक्सरसाइज वन का जो स्टेप वन है, तो मुझमें जो क्या चल रहा है, मेरी कल्पनाशीलता में जो भाव विचार चल रहे हैं, तो इसको मैं समझ पाती हूँ, देख पाती हूँ। बट ये है कि निरंतरता नहीं बनती है, हर क्षण जो देखना है वो नहीं होता है। बट वही है कि विचारों में मैं काफी बार बहती रहती हूँ। कभी कभी तो विचारों में इतना एनग्रॉस्ड हो जाती हूँ, ध्यान ही नहीं रहता है कभी। इतना मैं उसी में बहती रहती हूँ, एनग्रॉस्ड हुई रहती हूँ, और साथ ही वहाँ पे मैं रिएक्शन भी दे रही होती हूँ। ये मुझे कब नोट हुआ, एक बार मैं ऐसे ही कुछ काम कर रही थी और इतना मैं विचारों में ही अपनी एनग्रॉस्ड थी, बह रही थी और रिएक्शन भी दे रही थी। मेरी लड़की आके कुछ उसने मुझे शायद बात बोली या कुछ ऐसे कुछ कहा, एकदम से मैं सडनली वहाँ रिएक्ट हो गई। तो ये दो एक दो बार हो गया तो फिर मैंने इसको समझा कि मेरा ध्यान नहीं था क्या चल रहा था मुझमें, और रिएक्शन भी चल रही थी और इस वजह से बाहर भी मेरी रिएक्शन निकल गई। ये एक बात। और बहुत बार जैसे कुछ खाना बना रही हूँ, कुछ मैं काम भी कर रही हूँ, तो काम करते करते वक्त ही मैं विचारों में बहने लगती हूँ। इस वजह से भी कभी कभी काफी लेट हो जाता है कुछ काम करना, टाइम लेती हूँ मैं टास्क कंप्लीशन को भी। ये भी एक नोट हुई बात। अ, अ, और एक बात मैंने ये नोट की कि बहुत बार अ, मैं ना ऐसे गुस्से के भाव में ही बनी रहती थी। और वो जो गुस्से का भाव बहुत बार बनता रहता था, उस पर भी मैंने फिर एक्सरसाइज वन के स्टेप वन टू थ्री फोर लगातार करने की वजह से वो जो गुस्से का भाव बनता था उसकी तीव्रता काफी कम हुई है। बट क्यों बनता था वो गुस्से का भाव, क्या था वहाँ पे, कुछ मान्यता या कुछ मुझमें कुछ चल रहा था किसी घटना को किसी व्यक्ति को लेकर, वो तो पकड़ नहीं पाई। बट देखा कि मैंने मैक्सिमम टाइम के लिए ऐसे ही गुस्से का भाव बना रहता था, तो एक्सरसाइज वन को करते हुए उसकी तीव्रता अभी मैंने काफी कम की है। ये एक बात।
और एक बात की अ, बीच में मैंने ये देखा कि बहुत टाइम के लिए या बहुत दिनों तक मैं सिर्फ विचारों को देखते रहना ही अ, कर रही थी, बट जैसे ही कि भाव पर अ, ध्यान बनाए रखना ये इम्पोर्टेंट है, इसके बारे थोड़ी समझ बढ़ी तो मैंने अ, फिर अपना जो ध्यान है अभी भाव को अ, क्या बन रहे हैं इसके ऊपर मैं बनाए रखती हूँ। इस वजह से ना जो कभी ओवर थिंकिंग होना या विचारों में बहना, कभी कभी वो जो विचारों में भगदड़ बनती थी, उससे मैं अभी बाहर निकल अ, थोड़ी हद तक तो बाहर निकल के आई हूँ। तो मेरा ध्यान अ, जो है भाव क्या बन रहे हैं इसके ऊपर मैं बनाए रखती हूँ। ये अ, एक और स्टेप वन में जो है कि हर क्षण मेरी सजगता बनी रहे, अ, इस पर मुझे आगे भी काम करना है। स्टेप टू थ्री फोर ये भी मैं कर पाती हूँ। अ, अपने जो भाव का निर्णय है तो अ, मैं ले रही हूँ, इसकी क्लैरिटी बनने में भी मुझे थोड़ा टाइम लगा। इतने बैचेस करने के बावजूद भी मुझे लगता अ, कोई आकर, मैं बैठी हूँ, कोई आकर गुस्सा कर रहा है, कोई आकर रिएक्शन दे के चला गया, अब मैं तो शांत बैठी थी ना, वो व्यक्ति ही आकर कुछ बोल के गया, इस वजह से तो मेरा भाव बिगड़ा, इस वजह से तो मैं गुस्सा हो गई। ये मुझमें काफी दिनों तक चलता रहा। बट एक्सरसाइज वन और टू, जो संवेदना बाहर से जो कुछ भी आ रहा है अ, शरीर के माध्यम से, वो एक संवेदना ही है, अर्थ तो मैं दे रही हूँ। इसकी जितनी जितनी क्लैरिटी मुझमें बनती गई तो इस अ, अर्थ में अभी ये क्लैरिटी अभी मुझमें आ रही है कि अ, जो भाव मुझमें बन रहा है उसका निर्णय तो मैं ले रही हूँ, इसलिए मैं जिम्मेदार हूँ। तो जैसे अगर सहज भाव बनेंगे तो मैं सुखी रहूँगी, अगर असहज भाव बनते हैं तो मैं दुखी रहती हूँ अ, या दुखी होती हूँ। इसकी क्लैरिटी अभी बढ़ रही है। साथ ही मैंने ये भी नोट किया कि बहुत बार किसी घटना को लेकर, हाँ, हम अवेयर भी नहीं रहते हैं, घटना को लेकर चलाती भी रहती हूँ और दुख भी भोग रही हूँ, भाव बिगड़ गए हैं, स- सजगता नहीं है, मतलब मान्यता के आधार पर सब घटना को अर्थ देना चल रहा है, भोग भी रही हूँ और ध्यान भी नहीं है। तो इस बात को भी मैंने नोट किया। तो अ, काफी सजगता बढ़ाने की जरूरत है और अपनी समझ के ऊपर भी काम करना अ, काफी जरूरी लगता है।
बहुत बार तो जो भी भाव बनते हैं तो मान्यता के आधार पर ही बनते हैं, ये भी नोट हुआ। बट सही समझ के लिए काम करना बहुत महत्वपूर्ण लगता है, क्योंकि सही अर्थ में मैं सुखी हो जाऊँगी तो काम करना जरूरी है। तो इस वजह से स्टेप नंबर सिक्स जो है करते रहना है, आगे भी संबंध का भाव बने, व्यवस्था का भाव बने, सह अस्तित्व का भाव मुझमें बने, इस अर्थ में मुझे और अच्छी तरह से प्रयास करना, समझना काफी कुछ जरूरी लगता है। एक्सरसाइज टू का स्टेप वन जो है, मैं हूँ, शरीर है, यह दोनों अलग अलग वास्तविकता। तो अपनी क्रियाओं को देखते हुए ये निष्कर्ष निकाल पाती हूँ कि मैं हूँ। और शरीर में जो संवेदनाएँ बन रही है उस उन संवेदनाओं को देखने के आधार पर भी ये समझ में आता है शरीर है। मैं और स्टेप टू, मैं और शरीर के बीच सूचनाओं का आदान प्रदान होता है, तो ये भी मैं समझ पाती हूँ। मैं जब भी इंस्ट्रक्शन दूँगी तो ही अ, अ, वो इंस्ट्रक्शन को शरीर फॉलो करता है, और शरीर के द्वारा ही मैं संवेदना को रीड करती हूँ, उसी को मैं ही अर्थ देती हूँ, ये समझ में आता है। बहुत सारी संवेदनाएँ तो आती रहती है, कान पर कुछ बहुत सारे आवाज आ रहे हैं, आँखों के द्वारा भी मैं बहुत कुछ देख रही हूँ अभी इस वक्त भी, जैसे त्वचा से भी कुछ ठंड गर्मी जो है उसकी भी संवेदना मुझ तक पहुँच रही है या पढ़ पा रही हूँ। बट इस क्षण मेरे लिए क्या इम्पोर्टेंट है, जो महत्वपूर्ण है, उसी के तहत मैं अपने शरीर को इंस्ट्रक्शन देती हूँ और एज एन इंस्ट्रूमेंट मैं शरीर को यूज करती हूँ। ये एक बात भी समझ में आती है। स्टेप फोर जो है एक्सरसाइज टू को टू का, अ, मैं संवेदना से दूर हूँ। संवेदना को पढ़ पा रही हूँ, इस अर्थ में ये समझ में आ रहा है कि दूरी है, बट फिर भी मुझे और इस स्टेप को थोड़ा समझने की कोशिश लगती है कि हम दोनों अलग वास्तविकता है और दोनों के बीच में दूरी जो हम कह रहे हैं, तो इसको मुझे थोड़ा और समझने की यहाँ जरूरत महसूस होती है। ये एक बात। एक्सरसाइज टू का जो स्टेप फाइव है, संवेदना को अर्थ देना, बाह्य परिस्थिति जो है, तो उसको जो अर्थ देना है, तो यहाँ पे जो है अर्थ भी मैं बहुत अलग-अलग देती हूँ। अपनी स्थिति के ऊपर भी मेरा अर्थ देना वेरी होता है। कभी मेरी स्थिति ठीक है, मैं आराम में हूँ, कोई अ, मेरा अ, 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 कुछ मैं डिसहारमोनी में नहीं हूँ, तो कोई व्यक्ति अगर मुझसे आकर बात कर रहा है तो काफी सहजता से अ, उनकी जो बातों को, आने वाली संवेदना को काफी सहजता से अर्थ दिया जाता है। बट ये भी मैंने नोट किया कि अगर मैं अपने में ही कुछ असहज हूँ, कुछ डिसहारमोनी में हूँ। एक दिन ऐसे हुआ कि मेरे एक संबंधी का फोन आया, मेरे फैमिली मेंबर्स ही थे, और वो कुछ वहाँ से बात कर रहे हैं और मैं उसको एक कितना गलत अर्थ दे रही हूँ। एक भी सेंटेंस वो कुछ बोलते तो हाँ ये इनका ऐसे कुछ कहना हो सकता है, इस वजह से ऐसे बोल रहे हैं। सेकंड, अगर वो कुछ दूसरी बात अपनी रख रहे हैं, फिर उसको कुछ मैं और गलत अर्थ दे रही हूँ। सब अर्थ जो दे रही थी मैं सभी मान्यता के आधार पर थे। तो बात होने के बाद अ, फोन बंद किया मैंने और फिर इसको एनालिसिस किया, तो मैंने ये देखा कि उस वक्त कुछ तो मेरी स्थिति ठीक नहीं थी, और जो भी मेरा वो कॉन्वर्जेशन हो रहा था, उनकी तरफ से जो भी शब्द आ रहे थे, सभी जो शब्द, सभी संवेदनाओं को सब मैं अर्थ मान्यता के आधार पर ही दे रही थी। तो इस वजह से, और उस वक्त मैं खुद भी असहज महसूस हो रही थी, दुखी भी हो रही थी, ये भी आ, होता है। बट वही है कि सहजता से मैं अर्थ दूँ, जो भी संवेदनाएँ मेरे पा मैं पढ़ती हूँ, जिन भी संवेदनाओं को जो अर्थ देना है वो सही हो, सहजता से हो, इस पर भी मुझे काफी काम करने की जरूरत लगती है खुद में। एक्सरसाइज टू का जो स्टेप सेवन है, अ, शून्य को देखना, तो जो सबका आधार है, तो उसको समझना, देखना, इसके बारे अ, मुझे जिज्ञासा, उत्सुकता तो बनी रहती है, और इस अर्थ में मैं आगे भी काफी प्रयास करूँगी। ये एक सुख स्वभाव है या प्रभाव, तो समझ में आता है कि अगर मैं मेरे इनेट नेचर में, सहज भाव में अगर मैं बनी रहती हूँ कुछ क्षणों के लिए, कुछ टाइम के लिए, तो वो मुझे सुख देता है। बस वही है कि कंटिन्यूटी नहीं बनती है। हाँ, बहुत बार मान्यता से अ, बहुत सारी अ, चीज़ों को समझने की, रिएक्ट करने की जो एक आदत अभी तक बनी है, इस वजह से वो बार बार स्वभाव में तो हम मैं नहीं बन रह सकती हूँ और संस्कारों के तहत ही जीना चलता है और उसके उस वजह से फिर दुखी भी होती रहती हूँ। ये सब चीज़ें समझ में आ रही है। बट ऐसे ही टाइम में अपना ज़्यादा बढ़ाऊं कि मैं अपने स्वभाव में बनी रहूँ, ताकि मैं हर वक्त हर क्षण भी सुख को महसूस कर पाऊँ अपने स्वभाव में बने रहते हुए। इस पर भी आगे और मैं काम करूँगी। कमिटमेंट के फॉर्म में अगर मैं बताऊँ तो स्वयं के समझ के लिए तो हर क्षण काम किया जा सकता है, हर वक्त काम भी हम करते रह सकते हैं, अपने में अवेयर रहते हुए क्या चल रहा है, अपने को समझते हुए, देखते हुए छोटी सी छोटी बातों को। तो परस्परता में जितना मैं खुद को समझूँगी तो दूसरा व्यक्ति के बारे समझने में भी आसानी होती है। ये तो स्वयं में तो काम चल ही रहा है। वैभव के रूप में चाहती तो हूँ मैं करूँ, आप सबके साथ जुड़ना मुझे बहुत अच्छा लगता है और मेरा ज़्यादातर प्रयास रहता है कि सबके साथ जुड़ती रहूँ जितना हो सके। और आगे भी मेरा रहेगा, सौ हंड्रेड परसेंट मैं प्रयास करती ही रहूँगी कि आप सबके साथ जुड़ते हुए और कैसे काम क्या कर सकते हैं, बनी रहूँ आपके साथ, तो और कितना मैं भागीदारी भी कर पाऊँ, इस अर्थ में मेरा पूरा प्रयास रहेगा। जी नमस्ते दीदी।
जी बहुत बहुत धन्यवाद अ, भाग्यशाली दीदी। बहुत ही अच्छे से आपने अपनी ट्रांसफॉर्मेशन जर्नी को रखा before UHV and after exploring UHV proposal. तो बहुत बढ़िया दीदी। अभी मैं अ, शर्मिला दीदी को अ, आमंत्रित करूँगी कि दीदी अ, भाग्यशाली दीदी की शेयरिंग के बारे में अपना फीडबैक रखें।
जी नमस्ते भाग्यशाली जी।
जी नमस्ते दीदी, नमस्ते।
बहुत अच्छा लगा आपकी शेयरिंग सुन के। आप बहुत ईमानदारी से, बहुत निष्ठा से अपने ऊपर काम कर रहे हैं और जैसी आपकी पहली शेयरिंग्स थी और जो भी हम लोगों की बातें पहले भी हुई हैं, उनसे ये दिखता है साफ कि आपका प्रोग्रेस बहुत अच्छे से हो रहा है, कि आप अपने अंदर और अच्छे से देख पा रहे हैं, क्लैरिटी बन रही है और I am sure आपने जैसे कहा आप भी इसके तहत बहुत आराम में भी आ रहे हैं, आपके रिलेशनशिप्स इम्प्रूव हो रहे हैं। तो ये सब एक तरह से एक इंडिकेटर है कि हम सही दिशा में जा रहे हैं। आपने जो उदाहरण भी लिए, उन उदाहरणों से दिखता है कि डेली जीने में आप इसका प्रयोग कर रहे हैं और इससे आप लाभ भी उठा रहे हैं और आपके घर वालों में भी आप में ये जो बदलाव है वो दिखने लगा है। तो काम तो लंबा है, ये तो ठीक बात है, और समय लगेगा इस काम को करने को, हम सभी को लग ही रहा है, लेकिन ये जो महत्वपूर्ण काम है इसमें आप अपनी भागीदारी देख पा रहे हैं, परिवार में अपना रोल और स्पष्ट ढंग से देख पा रहे हैं और उसको और अच्छे से कर पा रहे हैं, और धीरे-धीरे और आगे भी भागीदारी जितनी हो सकेगी आप करेंगे ही, ऐसी मेरी आशा है। तो आपको आगे के लिए भी बहुत-बहुत शुभकामनाएं।
जी जी जरूर दीदी। जी धन्यवाद।
धन्यवाद।